नमस्ते, मैं हूं acharya pratishtha. स्वागत है आपका Sunday special episode of yoga with Acharya Pratishtha में। आज हम बात कर रहे हैं Constipation की। Constipation, कोष्ठबद्धता या कब्ज जिसे हम आम भाषा में कहते हैं, एक आम समस्या हो चुका है। और दुख की बात यह है कि Constipation खुद में एक समस्या लगता नहीं है, लेकिन बहुत सारी और समस्याओं की जननी होता है। It gives birth to lot of other problems and it is a reason of lot of other problems. Constipation बढ़ते बढ़ते पाइल्स का भी रूप ले लेता है, जिसको हम बवासीर की समस्या कहते हैं। फिर ये आपके ब्लड को इम्प्योर करना शुरू कर देता है, जिससे आपको स्किन प्रॉब्लम्स होने लगते हैं, आपको त्वचा से संबंधित, रक्त से संबंधित समस्याएं भी होने लगती हैं और बढ़ते बढ़ते बहुत मेजर रूप ये ले सकता है। इसलिए ये बहुत आवश्यक है कि आप समय रहते Constipation को हील करें। जानते हैं कि क्या सिम्टम्स होते हैं, कैसे हमें पता लगे कि हम कॉन्स्टिपेटेड हैं।
Few bowel movements, trouble having a bowel movement, straining to go, hard or small stools, a sense that everything didn't come out, belly bloating.
Constipation के बहुत सारे कारण भी हो सकते हैं। What are the causes of constipation, आइए जानते हैं।
Diet का चेंज हो जाना, एक्टिविटीज़ का चेंज हो जाना, अपनी Diet में बहुत ज़्यादा पानी ना लेना, बहुत ज़्यादा फाइबर अपनी Diet में ना लेना, बहुत ज़्यादा जंक फूड खाना, लेस एक्टिविटी, स्टूल डिस्चार्ज करने से अपने आप को रोकना, स्ट्रेस, कुछ medical conditions, eating disorders, digestive system में नर्व्स या मसल्स की problem, pregnancy, irritable bowel syndrome और फिर कुछ दवाइयों से भी ऐसा होता है।
कारण कुछ भी हो, निवारण योग में छुपा है। जो योग योगाभ्यास हम आज आपको इस एपिसोड में बता रहे हैं वो आपको नियमित रूप से करना है। अ, ऐसा समझ लीजिए कि शंख प्रक्षालन योग का एक अपने आप में एक पूर्ण अभ्यास है, लेकिन वो किसी एक्सपर्ट की के मार्गदर्शन में ही किया जाना चाहिए। तो इसलिए आपको रोज़ करना है लघु शंख प्रक्षालन, यानी जब आप सुबह सो करके उठते हैं, आपका पेट साफ नहीं होता, स्टूल डिस्चार्ज नहीं कर पाते, तो आप गुनगुना पानी लीजिए। आप पिंच ऑफ सॉल्ट भी उसमें डाल सकते हैं, लेकिन अगर आपको हाइपरटेंशन या हाई ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है तो आप नमक नहीं डालेंगे। गुनगुना पानी पूरा एक ग्लास, दो ग्लास पी लीजिए। और फिर जो चार क्रियाएं आपको हम बता रहे हैं, इनको इस ही सीक्वेंस में चार चार बार करना है। चार बार एक क्रिया, चार बार दूसरी, चार बार तीसरी, चार बार चौथी, इस ही सीक्वेंस में ये करेंगे। और उसके बाद हो सकता है आपको स्टूल डिस्चार्ज की फीलिंग हो, नहीं हो तो एक ग्लास गुनगुना पानी और पी लीजिए।
फिर से इन क्रियाओं को इसी सीक्वेंस में चार चार बार कीजिए। दो से ज़्यादा बार अभी ना करें, क्योंकि अगर बहुत ज़्यादा पानी पियेंगे और स्टूल डिस्चार्ज नहीं होगा तो यूरिन डिस्चार्ज पूरा दिन होता रहेगा, वो भी अच्छी बात नहीं है। दो दो बार करते, दो दो राउंड्स हम कर रहे हैं, यानी पानी चारों का राउंड, पानी चारों का राउंड। इतने में अगर आपको स्टूल डिस्चार्ज की फीलिंग नहीं होती है तो फिर आप अगले दिन इसको ट्राई कीजिए। लेकिन तीन से चार दिन में आपको महसूस होने लगेगा कि सुबह सुबह आपका पेट साफ होने लगेगा। कौन सी है क्रियाएं ये जानते हैं, और इसके बाद मैं आपको ये भी बताऊंगी कि कुछ ऐसे बहुत ही आसान से घरेलू नुस्खे जिनको अपना करके आप Constipation को गुड बाय कह सकते हैं।
मृणाल गति के लिए एड़ी पंजे मिलाकर बिल्कुल सीधे खड़े हो जाएंगे। सांस भरते हुए हाथों को सर के ऊपर ले जा करके आपस में मिला देना, फिंगर्स को इंटरलॉक कर देना। सांस और भरते हुए कमर से अपने पूरे शरीर को राइट साइड बेंड करना, सांस छोड़ते हुए वापस आ जाना। सांस भरते हुए लेफ्ट साइड बेंड करना, सांस छोड़ते हुए वापस आ जाना। दस दस बार इस क्रिया को दोनों तरफ दोहरा करके शरीर को ऊपर की ओर खींचना, हाथों को वापस ले आना, हाथों को आपस में मिला लेना, पैरों को खोल लेना, शरीर को ढीला छोड़ देना। स्कंद गति के लिए एड़ी पंजे मिलाकर बिल्कुल सीधे खड़े हो जाएं। हाथों को सामने की ओर फैला दें ऐसे कि palms facing towards each other. शरीर को बिल्कुल सीधा रखते हुए सांस भरते हुए अपनी कमर से लेफ्ट साइड से ऐसे ट्विस्ट करें कि राइट हथेली लेफ्ट कंधे को छू जाए। जितना संभव हो उतना ट्विस्ट करना और यथा सामर्थ्य स्थिति को रोकना। सांस छोड़ते हुए वापस आ जाएं। इसी प्रकार से दाईं ओर से ट्विस्ट करें ऐसे कि बायां हथेली आपके दाएं कंधे को छू जाए। इस स्थिति में अपनी कमर पर पड़ने वाले प्रभाव को अनुभव करना, यथा सामर्थ्य सांस भीतर रोक करके इस स्थिति में रुकना, फील द ट्विस्ट, और फिर धीरे धीरे से सांस छोड़ते हुए पूर्व स्थिति में वापस आ जाएं। जल्दबाजी बिल्कुल ना करें अभ्यास करते हुए। दस दस बार दोनों ओर दोहरा करके हाथों को वापस ले आएं, आपस में मिला दें, पैरों को भी खोल लें, गर्दन को ढीला छोड़ दें, रिलैक्स। काक आसन के लिए पेट के बल लेट जाना, हथेलियों को जमीन पर टिकाते हुए सांस भरते हुए चेहरा और सीना नाभि तक पूरे शरीर को बिल्कुल सीधा कर देना और गहरा सांस भरते हुए दाईं ओर से ट्विस्ट करना, पैर के एड़ियों को देखने का प्रयास, सांस छोड़ते हुए वापस, सांस भरते हुए बाईं ओर से ट्विस्ट करना, एड़ी को देखना, सांस छोड़ते हुए वापस। पांच से छह बार ऐसा करने के बाद सांस छोड़ते हुए शरीर को जमीन पर ले आना, हाथों का तकिया बना करके शरीर को पूरी तरह से ढीला छोड़ देना, प्रयत्न शैथिल्यम।
शंख आसन के लिए इस प्रकार से आप उकड़ू बैठ जाएंगे, यानी स्क्वाटिंग पोजीशन में आ जाएंगे। सांस भरते हुए दाएं पैर के घुटने को बाएं पंजे से छूना, ट्विस्ट करना और ट्विस्ट करने के बाद यथा सामर्थ्य रुकना, सांस छोड़ते हुए वापस आ जाना। सांस भरते हुए दाएं घुटने को बाएं पंजे से छूना, सांस छोड़ते हुए वापस आ जाना। ये एक राउंड है, आपको तीन से पांच बार तक आप इसको रिपीट कर सकते हैं। शरीर को पूरी तरह से ढीला छोड़ दें।
इन क्रियाओं का नियमित अभ्यास कीजिए, लेकिन अपनी डाइट का भी ध्यान रखिए। क्या-क्या चीज़ें हैं जो आप अपनी डाइट में ऐड कर सकते हैं।
ढेर सारा पानी पिएं, वार्म लिक्विड्स लें, अपनी डाइट में सैलड्स और फ्रूट्स को ऐड करें, वेजिटेबल्स को ऐड करें, एक्टिव रहें, एक्सरसाइज करें और मल विसर्जन की इच्छा को रोकें नहीं। जब भी मल विसर्जन की इच्छा हो मल विसर्जन ज़रूर करें।
डाइट, योगाभ्यास ये आपने जान लिया और अब जाने से पहले कुछ ऐसे रामबाण नुस्खे लेते जाइए। सबसे पहला काम, अगर आपको Constipation है तो रात को सोने से पहले आप गर्म दूध लीजिए और एक ग्लास दूध में आप एक चम्मच बादाम रोगन यानी बादाम का तेल डाल लीजिए और इसका सेवन कीजिए। इसके साथ साथ अगर आप बादाम रोगन नहीं लेना चाहते हैं तो आप चार अंजीर और आठ मुनक्का ले लीजिए, इनको एक ग्लास दूध में बॉईल कर लीजिए। जब दूध ठंडा हो जाए तो इन मुनक्का और अंजीर को तो खा लीजिए और दूध को पी लीजिए। अगर आप ऐसा भी करते हैं तो आप देखेंगे कि एक हफ्ते के अंदर अंदर ही आपको अनुभव होगा कि आपका पेट साफ़ होने लगा है। बाकी जो डाइट की चीज़ें बताई गई कि फ़ाइबर अपनी डाइट में खूब ऐड कीजिए, पानी खूब पीते रहेंगे, अपने आप को एक्टिव रखिए, वॉक करिए, एक्सरसाइज करिए, डांस करिए, नृत्य की साधना करिए और योगाभ्यास तो निश्चित रूप से करिए। और अगर आपको आराम पड़ेगा तो हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताइए कि आपने Constipation को अलविदा कह दिया है और अब आपकी स्किन ग्लो करने लगी है, आपका ब्लड भी प्योरीफाई हो गया है और आप हेल्दी होते जा रहे हैं। अ, इन्हीं वीडियोस को आप हमारे फेसबुक पेज acharya pratishtha जी पर, अ, bharat yoga mokshayatan पर और साथ में हमारे ट्विटर हैंडल at the rate A pratishtha पर हमें ये सुझाव ज़रूर भेजिए कि आने वाले वीडियोस आप किन विषयों पर देखना चाहते हैं। इंस्टाग्राम पर आप bharat yoga के नाम से हमारी संस्था को ज्वाइन कर सकते हैं। धन्यवाद। हरिओम। जल्दी मिलते हैं। जय हिंद।